दोस्तों, आज हम आपको जिस देश के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं उसका नाम है Afganistan. एक ऐसा देश जो कि इस समय पूरी दुनिया की नजर पर है। एक ऐसा देश जहां के लोग अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भाग रहे हैं। एक ऐसा देश जहां पर खुशियों की होली आज से कुछ दिन पहले तक खेली जाती थी। आज वहां पर ये बातें बताने की जरूरत नहीं कि किस चीज की होली खेली जा रही है। माना कि एक समय जिस Kabul को दुनिया प्यार की नजर से देखती थी, आज उसी जगह पर दहशत है। आज हम सब इस दुख की घड़ी में इंसानियत के वास्ते Afganistan की बात करते हैं। इस देश की वो सब अच्छी बातें आज हम शेयर करेंगे आपके साथ। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि अपने देश से कुछ ही दूरी पर कुछ आंखें हमसे उम्मीद लगाए बैठी हैं। दोस्तों, आज का वीडियो इमोशनल होने वाला है। सबसे पहले तो आपको बता दें कि Afganistan का ऑफिशियल नाम है इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ Afganistan और ये एक लैंडलॉक कंट्री है। देश की border Pakistan, Iran, Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan और चीन के साथ मिलती है। देश की पॉपुलेशन की बात करें तो ये 3 करोड़ 80 लाख के आसपास है और डेंसिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको 60 लोग पर स्क्वायर किलोमीटर में मिल जाते हैं। इस देश में सिर्फ 24% लोग ही आपको शहर में मिलते हैं, बल्कि 76% लोग गाँव में बसे हुए हैं। दोस्तों, Afganistan और पाकिस्तान को छोड़कर भारत के इतिहास की कल्पना नहीं की जा सकती। 17वीं सदी तक ये देश अखंड भारत का एक हिस्सा था। Afgan पहले एक हिंदू राष्ट्र था, बाद में ये बौद्ध राष्ट्र बना और अब एक इस्लामिक राष्ट्र है। 26 मई 1739 को दिल्ली के बादशाह मोहम्मद शाह अकबर ने ईरान के नादिर शाह से संधि करके Afganistan उसे सौंप दिया। 17वीं सदी तक Afganistan नाम का कोई राष्ट्र नहीं था। यहाँ हिंदू कुश नाम का एक पहाड़ी क्षेत्र है जिसके उस पार कजाकिस्तान, रूस और चीन जाया जा सकता है। दोस्तों, हर देश के लोग कुछ अच्छे होते हैं, कुछ बुरे होते हैं, लेकिन Afganistan में लोगों के साथ हमेशा से धोखा होते आया है। इनके अपने ही लोग इन्हें धोखा देते हैं। साथ ही एक ऐसा पड़ोसी भी है जो यहाँ के लोगों को तड़पता हुआ देखना चाहता है। दोस्तों, आज जो भी Afganistan की हालत है उसके पीछे पाकिस्तान का बड़ा हाथ है। यहाँ के लोग तो सीधे साधे हैं, लेकिन इन्हें कौन शांति से जीने देगा। यकीनन आप एक ही बात कर सकते हैं कि Afganistan में अगर ये हालात है तो पाकिस्तान और चीन की वजह से। Afganistan में सबसे ज्यादा लोग खेती बाड़ी ही करते हैं। एग्रीकल्चर ही इनका मेन सोर्स ऑफ इनकम है। क्योंकि ये देश थोड़ा डिस्टर्ब है, जिसकी वजह से यहाँ पर कोई बाहर की कंपनी नहीं आती। ऐसे में लोगों के पास बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटी नहीं है, इसीलिए ये लोग अपना खेती करके जीवन चला रहे हैं। तकरीबन 80% से ज्यादा लोग यहाँ पर खेती करते हैं। क्या आपको पता है कि Afganistan देश का नेशनल गेम क्या है? जी हाँ, क्रिकेट तो नहीं। कुछ खिलाड़ी उनके जो कि आईपीएल में खेलते हैं, लेकिन नेशनल गेम क्रिकेट नहीं। यहाँ का नेशनल गेम है बुजकाशी। कहते हैं कि ये गेम Afganistan के लोगों के बीच में बहुत ही पॉपुलर है। इसमें दो टीम बनती है और दोनों ही टीम के खिलाड़ी घोड़े पर होते हैं और उन्हें गोट को पकड़ना होता है। ये बहुत ही खतरनाक खेल है, लेकिन है बहुत ही इंटरेस्टिंग। दोस्तों, इस बात में हमेशा ही कई लोगों को कंफ्यूजन होता है कि अफगान्स और अफगानीज में अंतर क्या है। कई लोगों को ये पता ही नहीं है। आपको बता दें कि जो लोग इस देश से बिलोंग करते हैं उन्हें अफगान्स कहा जाता है और यहाँ की करेंसी को अफगानीज कहते हैं। दोस्तों, Afganistan एक बहुभाषी देश है जिसमें दो भाषाएं पश्तो और दारी दोनों आधिकारिक और सबसे व्यापक रूप से बोली जाती है। दारी Afganistan में फारसी भाषा का आधिकारिक नाम है। इसे अक्सर Afgan फारसी के रूप में जाना जाता है। साथ ही लगभग 200 विभिन्न बोली भाषाओं के साथ Afganistan 40 से अधिक मामूली भाषाओं का घर है। दोस्तों, Afganistan के लोग दिल के बहुत ही साफ इंसान होते हैं। इनके दिल में जो बात होती है वही इनके मुंह में भी होती है। कहा जाता है कि ये कभी भी आपके पीठ पीछे बुराई नहीं करते। इतना ही नहीं, इनके बारे में एक बात और बहुत फेमस है और वो ये कि ये लोग बहुत ही सपोर्टिव होते हैं। लेकिन दुखद बात यह है कि पिछले 20 सालों से इस देश ने इतनी दिक्कतों का सामना किया है कि बताना भी मुश्किल ही है। तभी तो लोगों को लगता है कि जो भी चीजें इस देश में ही रही हैं वो यहाँ के लोगों का नेचर है, लेकिन सच्चाई ये है कि Afganistan के लोग अमन चैन चाहते हैं, लेकिन कुछ लोग हैं जो कि देश को डिस्टर्ब करके रखना चाहते हैं। दोस्तों, दुनिया का सबसे बड़ा बुद्ध का स्टेचू Afganistan में बनाया गया है। यहाँ पर कई सारे इस तरह के स्टेचूज बनाए गए थे, लेकिन आपको बता दूं कि साल 2001 में कुछ उपद्रवियों ने इस स्टेचू को तोड़कर यहाँ का माहौल खराब किया। जी हाँ, ये है इस देश की रियलिटी।
यहाँ के लोग खुद बहुत अच्छे हैं और शांत नेचर के हैं, लेकिन Afganistan के ही कुछ लोगों ने इस देश को बदनाम करके रखा हुआ है। वैसे तो Afganistan देश के खाने की तारीफ पूरी दुनिया करती है, लेकिन कहा जाता है कि यहाँ का नाश्ता बहुत ही मीठा होता है। यहाँ पर हर इंसान सुबह सुबह गर्म दूध और मीठी मीठी जलेबी खाता हुआ दिख जाएगा। यहाँ पर लोकल बनाई जाने वाली मीट भी बहुत पॉपुलर है। क्या आपको पता है कि दुनिया में सबसे ज्यादा अफीम की खेती Afganistan देश में होती है? इस देश में सारे ऐसे लोग हैं जो कि इस तरह की खेती में इन्वॉल्व है। यहाँ से ही दुनिया के हर हिस्सों में इसे पहुंचाया जाता है। इस खेती की मदद से यहाँ की गवर्नमेंट को कुछ पैसे कमाने का मौका मिल जाता है। यहाँ अफीम की खेती करना लीगल है और लोग बड़े पैमाने पर भी करते हैं। Afganistan में नए साल का सेलिब्रेशन 23 मार्च को किया जाता है। जी हाँ, पूरी दुनिया के लिए नया साल आता है 1 जनवरी को, लेकिन यहाँ के लोग 23 मार्च को सेलिब्रेट करते हैं। यहाँ पर 23 मार्च का नजारा गजब का होता है। दरअसल 23 मार्च को यहाँ पर बसंत महीने का पहला दिन माना जाता है और इसीलिए यहाँ न्यू ईयर को सेलिब्रेट किया जाता है। Afganistan में आज भी एजुकेशन की कमी है और इसी वजह से 15 साल की उम्र से पहले ही यहाँ पर कई लोगों की शादी हो जाती है। ये बहुत ही कॉमन है यहाँ के लिए। कई बार बाल विवाह को लेकर सवाल भी उठे हैं, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। हर बार बातें होती हैं और हर बार लोग इस नियम को ठेंगा दिखा देते हैं। हालांकि अब जाकर इस मेंटालिटी को बदलने की कोशिश की जा रही है, लेकिन देखते हैं कि और कितने साल लग जाएंगे यहाँ के लोगों को समझने में कि 15 साल की उम्र में शादी नहीं करनी चाहिए, बल्कि एजुकेशन करानी चाहिए। यहाँ की साक्षरता दर बहुत कम है, सबसे कम दुनिया में कहें तो गलत नहीं होगा। यहाँ 28% लोग ही बस पढ़े लिखे होते हैं। आज भी रूरल एरिया में रहने वाले लोग स्कूल के बारे में बात नहीं करना चाहते, अपने बच्चों को स्कूल भेजना ही नहीं चाहते। दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन ड्राई फ्रूट्स Afganistan का माना जाता है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि यहाँ के लोगों के बीच में खेती करना सबसे कॉमन काम है और यहाँ के लोग जमकर अपनी खेती में मेहनत करते हैं। ऐसे में दोस्तों ड्राई फ्रूट्स का भी यहाँ पर बड़ा काम है। Afganistan में कई ऐसी जगह हैं जहाँ ड्राई फ्रूट्स बनने वाले प्रोडक्शन फैक्ट्री दिख जाती है। Afganistan के लोगों के बीच में एक हॉलीवुड का हीरो बहुत ज्यादा फेमस है, ये है आर्नोल्ड श्वार्ज़नेगर। कहते हैं कि यहाँ के हर एक घर में इनकी तस्वीर देखने को मिल जाएगी। यहाँ के युवाओं के दिलों में राज करते हैं अर्नोल्ड श्वार्ज़नेगर। हर कोई Afganistan में इनका दीवाना है और हर कोई इनके बारे में अच्छी अच्छी बातें करता है। दोस्तों, Afganistan में हर थर्सडे को मनाया जाता है पोएट्री नाइट। यहाँ के लोग कविता लिखने के बहुत बड़े शौकीन माने जाते हैं। ये लोग एक से बढ़कर एक सिचुएशन को कविता में बदल देते हैं। तभी तो हर थर्सडे को यहाँ के लोग इकट्ठे होते हैं और उसके बाद कविता लिखते हैं और इन्हें पढ़कर भी सुनाते हैं। इस देश के लोगों के बीच में गाना गाने का भी बहुत शौक है। यहाँ पर लोग मौके की तलाश में होते हैं कि कब वो गाना गाएं। कहते हैं कि आज भी कई ऐसी गलियां हैं जहाँ पर कि सुबह सुबह ही लोग गाना बजाना शुरू कर देते हैं। दोस्तों, कई लोगों को हो सकता है कि ये गलत फहमी हो कि Afganistan में पता नहीं कि मोबाइल का कवरेज हर जगह मिलता हो कि नहीं मिलता हो, लेकिन आपको बता दूं कि इस देश में 90% ऐसा एरिया है जहां पर मोबाइल का कवरेज तो आता ही है। मतलब इस देश ने टेलीकॉम सेक्टर में बहुत काम किया है और नेटवर्क की इस देश में कोई दिक्कत नहीं। Afganistan में 90% से ज्यादा लोग मोबाइल फोन का इस्तेमाल करते हैं, जबकि बिजली आज भी ना के बराबर है। इस देश के ज्यादातर हिस्सों में आपको जानकर हैरानी होगी कि यहाँ के लोगों के बीच में मोबाइल फोन का इस्तेमाल जो है वो स्टेटस की बात होती है। आज भी यहाँ पर माना जाता है कि जिसके पास मोबाइल है वो बड़ा आदमी है और इसीलिए यहाँ पर आज के दिन में 90% से ज्यादा लोग मोबाइल फोन का इस्तेमाल करते हैं। दुनिया में आपने कई तरह की पेंटिंग्स देखी होगी, लेकिन क्या आपने कभी ऐसी पेंटिंग देखी है जो कि ऑयल से बनाई गई हो? जी हाँ, एक ऐसी पेंटिंग जो कि सबसे अलग और सबसे कमाल की लगती है दिखने में। आज हम आपको बताते हैं कि इस पेंटिंग की शुरुआत भी Afganistan में हुई। कहते हैं कि 650 बीसी के दौरान यहाँ ऑयल पेंटिंग की शुरुआत हुई। Afganistan का इतिहास बहुत पुराना है और कई हिस्टोरिकल साइट्स है इस देश में देखने के लिए। माना जाता है कि अगर इस देश की हालत ठीक हो जाए और अगर यहाँ पर टूरिस्ट आने लग जाए तो समझिए कि यहाँ का नजारा सबसे अच्छा हो सकता है। लेकिन चूंकि ये देश बीच बीच में डिस्टर्ब रहता है, इसीलिए कई बार यहाँ कोई भी आने से डरता है और यही है इस देश की सच्चाई।
अभी की जो हालत है ऐसे में कोई भी इस देश में आना पसंद नहीं करेगा, बल्कि यहाँ के लोग इस देश को छोड़कर भाग रहे हैं। यही वजह है कि आज हमने इस वीडियो में आपको ये नहीं बताया कि इस देश में वो कौन कौन सी जगह है जहाँ पर आप घूमने जा सकते हैं। आज के दिन में यहाँ के लोग दूसरे देश का वीजा लेकर अपने देश को छोड़ रहे हैं। उम्मीद करते हैं यहाँ के हालात ठीक होंगे और सच्चाई की जीत होगी। बस यहाँ के नेक दिल इंसान के लिए दुआ कीजिए। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिए, नीचे कमेंट्स में बताएं कि क्या आपको Afganistan कैसा लगा। वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करना ना भूलें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए सभी का शुक्रिया। फिर मुलाकात होगी।